Hello friends, welcome to our YouTube channel तैयारी beginners की। तो आपने थंबनेल देख ही लिया होगा, आज का जो वीडियो है वो हिंदी के कारक टॉपिक से संबंधित है और ये बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। आशा करते हैं कि आपको इतना पढ़ने के बाद कारक से कोई भी क्वेश्चन आपका किसी भी एग्ज़ाम का नहीं छूटेगा। ओके, तो देखते हैं आज का जो कारक है वो क्या है। संज्ञा तथा सर्वनाम के जिस रूप से उसका वाक्य के अन्य शब्दों के साथ संबंध सामने आता है उसे कारक कहते हैं। ये तो हो गई कारक की डेफिनेशन। क्या हो गई? संज्ञा तथा सर्वनाम के जिस रूप से उसका वाक्य के अन्य शब्दों के साथ संबंध सामने आता है उसे कहते हैं कारक। ओके, अब ऐसे तो समझ में नहीं आया तो उदाहरण देख लीजिए। रमेश ने महेश को जेब से पैसे निकाल कर दिए। तो इस वाक्य में रमेश ने महेश को जेब से, तो संज्ञा शब्दों में परिवर्तन हो गया है इससे। ओके, विभक्ति से बने शब्द रूप को विभक्त और या पद कहते हैं। जो विभक्ति से शब्द रूप बनते हैं उन्हें विभक्त या पद कहते हैं। इसको आगे आप समझ जाएंगे कि विभक्त क्या होता है और पद क्या होता है। ओके, तो हिंदी कारक के आठ भेद होते हैं। ठीक है, तो आपके लिए क्वेश्चन बन जाता है कि कारक के भेद कितने होते हैं, तो वो होते हैं आठ। ये क्वेश्चन बनता है हर बार। कारक के कितने भेद होते हैं, तो वो होते हैं आठ। कौन कौन से? कर्ता कर्म, कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक, संबंध कारक, अधिकरण कारक, संबोधन कारक। तो ये तो कारक हो गए। अब आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि कारक का पहचान क्या होती है। अब ये आठों कारक हैं, इनकी पहचान तो कुछ होगी, तो इसकी पहचान भी हमने इसको नोट कर दिया है, तो वो भी आप देख लीजिए। कारक और विभक्ति इसे कहेंगे, जो इनकी पहचान होगी उसे कहते हैं विभक्ति। ठीक है, अब कर्ता कारक की पहचान होती है जिस वाक्य में ने आ जाए, तो उसके उदाहरण आपको आगे दिए गए हैं, आप वीडियो पूरा वॉच कीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। कर्म की जो पहचान होती है, सेंटेंस में अगर को आ जाए तो वो कर्म की पहचान होती है। करण कारक की से से पहचान होती है। संप्रदान को को के लिए अगर आ जाए तो वो संप्रदान कारक की पहचान होती है। अपादान से, अपादान में और करण में से होता है, पर करण में क्या होता है कि अलग होने की भावना नहीं होती है। अपादान कारक में से आता है तो वो चीज़ बिल्कुल पृथक हो जाती है। जैसे पेड़ से पत्ती गिर गई, तो पेड़ से जो पत्तियां हैं वो नीचे गिर गई, तो बिल्कुल पत्तियां जो हैं वो पेड़ से अलग हो गई, तो उसमें अपादान कारक हो जाएगा। संबंध कारक में जहाँ का के की आ जाता है वहाँ संबंध कारक होता है। अधिकरण कारक में मे पेपर आता है और संबोधन में हे रे अरे आ जाता है। ओके, तो इसके लिए हमने जब पढ़ते थे हम तो हम मुकुल मुकुल त्यागी सर से हमने सीखा था कि उन्होंने एक दोहा के रूप में हमें सिखा दिया। तो इतना अगर आपने याद कर लिया, वो हम आप सभी लोगों को भी बता दे रहे हैं, अगर आपने इतना याद कर लिया तो आपको कारक पूरा क्लियर हो जाएगा। कोई भी क्वेश्चन आपका कारक का कितना भी टफ हो छूटेगा नहीं, अगर आपको इतना कंसेप्ट याद हो गया तो। अब इसको कैसे पढ़ेंगे? ने कर्ता को कर्म है सेसो करण पहचान, मतलब जहाँ ने होगा वहाँ कर्ता होगा, को होगा वहाँ कर्म होगा, से होगा वहाँ करण होगा। संप्रदान का के लिए अपादान से मान। अब जहाँ का के लिए होगा वहाँ होगा संप्रदान कारक, अपादान से मान मतलब अपादान होगा वहाँ से होगा। का के की संबंध है, जहाँ का के की आ जाएगा वहाँ संबंध है। मे पे पर अधिकरण होगा, जहाँ मे पे पर आ जाए वहाँ अधिकरण कारक होगा। हे रे अरे संबोधन है, आठों कारक का वर्णन। तो इतना आप दो तीन बार रिवाइज करेंगे आपको कंठस्थ हो जाएगा और आप इसको याद कर लीजिए, आपको पूरा कारक इसी में पूरा क्लियर हो जाएगा। बस आपको कारक की पहचान पता होगी तो कोई भी सेंटेंस आपके सामने होगा आप तुरंत उसको अटेम्प्ट कर लेंगे। ओके, तो देखते हैं अब इसके जो उदाहरण है कारक विभक्ति प्रयोग के वो क्या है। अब कर्ता कारक के उदाहरण देख लेते हैं। कर्ता कारक के उदाहरण है, राम ने रोटी खाई, तो कर्ता की पहचान क्या होती है? ने कर्ता को कर्म है, तो ने इसमें क्या हो गया? कर्ता कारक हो गया। मैंने उसे पढ़ाया, तो ये ने क्या हो गया? तो कर्ता हो गया। उसने लड़ाई लड़ी, तो ने जो हो गया वो हो गया आपका कर्ता कारक। सीता ने गीता पढ़ी, ओके, तो सीता ने क्या पढ़ी? गीता पढ़ी, ठीक है। तो ये ने जो इसमें लगा हुआ है वाक्य में, ये हो गया आपका कर्ता कारक। उसने गीत गाया, तो ने इसमें भी आया, तो किसने गीत गाया? उसने गीत गाया, तो ने किसमें आया? कर्ता कारक में आ गया। अब जो कर्म कारक के उदाहरण है, इसमें क्या होगा? ने कर्ता, तो ने में तो कर्ता आया, को कर्म है, तो पिता ने पुत्र को डांटा, तो किसको डांटा? पुत्र को डांटा, तो ये क्या हो गया? कर्म कारक हो गया। राम ने श्याम को मारा, तो ये क्या हो गया? कर्म कारक हो गया। माता ने बच्चे को सुलाया, तो ये जो को हो गया, माता ने किसको सुलाया? बच्चे को सुलाया, तो ये जो को हो गया वो कर्ता कारक, वो सॉरी कर्म कारक हो गया। नेक्स्ट जो उदाहरण रहेंगे वो करण कारक के रहेंगे। वह चाकू से मारता है, ठीक है, तो उसने पेड़ को कुल्हाड़ी से काटा, तो इसमें क्या हुआ? जैसे से आया है, चाकू से मारता है, तो चाकू क्या होगा, अगर किसी को मारेंगे तो उसमें लग जाएगा, ठीक है। पेड़ को कुल्हाड़ी से काटेंगे तो आपने कभी अगर देखा होगा तो कुल्हाड़ी उसमें फंस जाती है। सीता कलम से लिखती है, ओके। संप्रदान कारक के उदाहरण देख लेते हैं। उसने लड़के को मिठाइयाँ बांट बांट दी, तो जहाँ का के लिए का को लिए आ जाएगा ना, तो वो वहाँ पे आ जाएगा संप्रदान कारक। तो यहाँ क्या हो गया? उसने लड़के को मिठाइयाँ बांट मिठाइयाँ दी, ठीक है। वह मुझको रुपए दे रहा था, तो को इसमें भी आ गया, तो जहाँ को आएगा वहाँ क्या होगा? संप्रदान कारक हो जाएगा।
श्याम ने मोहन को साइकिल दी, तो यहाँ पे भी को आ गया, तो यहाँ क्या हो गया, संप्रदान कारक आपका हो गया। अपादान कारक के उदाहरण भी देख लेते हैं। हिमालय से गंगा निकलती है, तो अब हिमालय से जब गंगा निकली तो गंगा हिमालय से दूर हो गई ना, तो ये हो गया अपादान कारक। दूर होने के संबंध में आप अपादान कारक लगा देंगे। वह छत से कूद गया, तो वह छत से कूदा तो छत से बिल्कुल दूर हो गया, तो यहाँ पे भी आपका अपादान कारक होगा। शोर सुन वह घर से बाहर आ गया, तो वो घर में था, घर के अंदर था, वो घर से बाहर आ गया गली में, तो वो यहाँ पर भी अपादान कारक का प्रयोग हो रहा है। वह नदी से पानी ला रहा है, तो नदी से वो पानी ला रहा है, तो पानी भर के वो बाहर ला रहा है, तो वह भी अपादान कारक हो गया। वह बाजार से सब्जी ला रही है, तो वह इसमें बाजार से सब्जी ला रही हैं, तो सब्जी लेकर वो अपने घर आएंगी, तो वो बाजार से दूर आएंगी ना, तो यहाँ पर भी आपका अपादान कारक हो जाएगा। संबंध कारक के उदाहरण देख लेते हैं। यह राम की पुस्तक है, का की के संबंध है, तो जहाँ का की के आ जाएंगे वहाँ क्या हो जाएंगे, संबंध कारक हो जाएंगे। वह यह राम की पुस्तक है, तो किसकी पुस्तक है, राम की पुस्तक है। यह प्रेमचंद्र का उपन्यास है, तो किसका उपन्यास है, प्रेमचंद्र जी का। ओके, अब अधिकरण कारक के उदाहरण भी देख लेते हैं। तुम्हारे घर में, जहाँ मे पेपर आ जाएगा, मे पेपर है अधिकरण, तो तुम्हारे घर में दस लोग हैं, कितने लोग हैं, दस लोग हैं, तो मे जो आया है वो अधिकरण कारक का संबोधन कर रहा है। दुकान पर कोई नहीं था, तो कहाँ पर कोई नहीं था, दुकान पर कोई नहीं था, तो पर कहाँ किसके लिए आता है, अधिकरण कारक के लिए आता है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। अब इतने ज़्यादा समझने के बाद मुझे नहीं लगता कि आपका कोई भी कारक से संबंधित क्वेश्चन छूट जाएगा आपसे। अब संबोधन कारक के उदाहरण जैसे हे राम, इसे कहते हैं विस्मयबोधक भी कह सकते हैं इसको, और इसे एक्सक्लेमेटरी साइन भी कहते हैं। और अरे यह क्या हुआ, तो ये जो है ऐसे अगर वाक्य होंगे ये सबसे ईजी है, इनकी पहचान तो आप तुरंत कर सकते हैं। ठीक है, ये संबोधन कारक के उदाहरण होते हैं। अब कारक से संबंधित कुछ मिले जुले प्रश्न उत्तर हैं। अब कारक के कितने भेद होते हैं, पहला ही क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए। तो कारक के कितने भेद होते हैं, आठ भेद होते हैं। ठीक है, जिस कारक में से विभक्ति का प्रयोग साधन के अर्थ में होता है वह कौन सा कारक होता है, तो वह कारक होता है करण कारक। ओके, किस कारक में से विभक्ति का प्रयोग अलगाव के अर्थ में होता है, तो जैसा कि हमने बताया जहाँ से अलग होने का भाव आ रहा हो तो वो क्या होगा, अपादान कारक वहाँ हो जाएगा। नेक्स्ट जो प्रश्न है वो है सुधा नेहा को हाथ से मारती है, तो इसमें कौन सा कारक हो जाएगा, तो इसमें कौन सा कारक हो जाएगा, करण कारक हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट प्रश्न है वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, इस वाक्य में कौन सा कारक होगा, तो आपको एकदम समझ में आ गया होगा, वृक्ष से पत्ते अगर गिर रहे हैं तो उससे दूर हो रहे हैं, तो इसमें क्या हो जाएगा, अपादान कारक हो जाएगा। क्रिया का वह फल जिस पर पड़ता है वह कारक क्या कहलाता है, तो जो क्रिया होती है उसका फल जिस पर पड़ता है वह क्रिया क्या कहलाती है? वो कर्म कहलाती है। क्रिया का जो फल होता है वह कर्म पर पड़ता है, तो वह कारक कौन सा कहलाता है? कर्म कारक कहलाता है। वह कार मेरी है, इस वाक्य में कौन सा कारक है? तो इसमें वह कार मेरी है, तो इसमें कौन सा कारक आ गया? तो इसमें आ गया संबंध कारक। ओके। तोता डाली पर बैठा है, इस वाक्य में कौन सा कारक होगा? तो डाली पर बैठा है, तो पर आया ना इसमें ये, तो इसमें हो गया अधिकरण कारक। ओके। पिता ने पुत्र को डंडे से मारा, इस वाक्य में कौन सा कारक है? तो इस वाक्य में कौन सा कारक है? करण कारक इस वाक्य का आ, कारक है। अब हम पढ़े आपकी हिंदी क्लास में पर्यायवाची के शब्द भी देते हैं, तो कारक I hope आपको समझ में आ गया होगा बहुत अच्छी तरीके से। इससे जो भी आपने याद करना है बस उतना ही याद कर लीजिए। ने कर्ता को कर्म है, शेषो करण पहचान, संप्रदान का के लिए, अपादान से मान, काके की संबंध है, मे पे पर अधिकरण, हेरे अरे संबोधन, आठों कारक का वर्णन। अगर आपने इतना याद कर लिया तो आपका पूरा कारक ओके हो गया बिल्कुल। आपका कोई भी एग्जाम होगा, कितना भी टफ क्वेश्चन होगा, आपसे नहीं छूटेगा। ठीक है। अब हम पर्यायवाची शब्द पांच पर डे देते हैं, जो फर्स्ट क्लास की थी डिस्क्रिप्टिव की, उसमें भी दिए थे, तो ये भी आप पर्यायवाची शब्द याद करते जाइए साथ साथ, क्योंकि पर्यायवाची शब्द भी आते हैं। ओके। तो पहला जो पर्यायवाची है आपका, हाँ, अब अगर मान लो पर्यायवाची की डेफिनेशन पूछ लिया तो क्या बताएंगे आप? ऐसे शब्द जिनके अर्थ में समानता हो पर्यायवाची कहलाते हैं। ये सभी को पता है कि पर्यायवाची क्या होते हैं, जो सेम वर्ड होते हैं उन्हें पर्यायवाची शब्द कहते हैं। ओके। तो पहला जो पर्यायवाची है वो असुर है। निशाचर, निश्चर, दैत्य, राक्षस, दनुज, दानव, यातुधान और देवार असुर के पर्यायवाची शब्द होते हैं। आँख के पर्यायवाची शब्द होते हैं नेत्र, नयन, लोचन, चक्षु, दृग, अच्छी दृष्टि, विलोचन। ओके। तो ये सारे आप याद करेंगे, दो बार रिवाइज करेंगे उसमें आपको याद हो जाएगा। और सभी एग्ज़ाम ओरिएंटेड जो भी हैं पर्यायवाची वो सारे एग्ज़ाम ओरिएंटेड हैं। ओके। आकाश के पर्यायवाची ज़्यादातर आपको पता होंगे, गगन, आसमान, अंबर, व्योम, अंतरिक्ष, अनंत, नभ, अव्र और शून्य। आनंद का जो पर्यायवाची होंगे वो होंगे मोद, आमोद, प्रमोद, हर्ष, सुख, प्रसन्नता, उल्लास, आह्लाद, खुशी। इच्छा के पर्यायवाची होंगे आकांक्षा, ईप्सा, अभिलाषा, चाह, कामना, मनोरथ, स्पर्धा और मर्जी। तो ये हैं हमारे आज के पर्यायवाची बहुत ही इम्पोर्टेंट शब्द। तो अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अगर पहली बार देख रहे हैं तो बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी वीडियो वीडियो अपलोड होते हैं उनके नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। आप हमें हमारे फेसबुक और इंस्टा पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं और आप हमें टिकटॉक और हेलो अकाउंट पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारा अकाउंट हर जगह आपको तैयारी बिगनर जी beginners की नाम से मिलेगा, तैयारी beginners की जो हमारा यूट्यूब अकाउंट है उसी के नाम से। ओके।
और आप अगर चाहें तो कमेंट भी कर सकते हैं अगर आपके कोई प्रश्न हो तो। Okay, thank you for watching.